Hello friends, welcome you all to your channel Pharmacy Zone. मैं हूं आशुतोष शुक्ला। दोस्तों हम लोग पढ़ रहे हैं B.Pharm 8th semester के सब्जेक्ट Pharma Marketing Management की यूनिट फर्स्ट को, और आज जिस टॉपिक को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो टॉपिक है Marketing Environment. तो आज हम लोग पढ़ेंगे कि Marketing Environment क्या होता है, कितने टाइप के होते हैं और कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि Marketing Environment में इन्वॉल्व होते हैं और बिजनेस एक्टिविटीज़ को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं या अफेक्ट कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक। और शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि मार्केटिंग क्या होती है, पहले हम लोग समझ लेते हैं कि मार्केटिंग क्या होती है और इन्वायरमेंट क्या होता है, उसके बाद हम लोग Marketing Environment को समझेंगे। तो मार्केटिंग मतलब आपको इसको हम लोगों ने पढ़ा है शुरुआत में कि marketing is a set of technique, set of activities, जिन अलग-अलग तरीके की एक्टिविटीज़ जिनके थ्रू हम किसी भी कंपनी में जिस भी प्रोडक्ट की मार्केटिंग कर रहे होते हैं उसके सेल को प्रमोट करते हैं, उसके बिजनेस को इंक्रीज करते हैं, उसे हम कहते हैं मार्केटिंग। और इन्वायरमेंट का मतलब होता है कि जो भी हमारे चारों तरफ की सराउंडिंग्स हैं, फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल, सोशल, जो भी फैक्टर्स हैं हमारे सराउंडिंग्स में, उनका हमारे ऊपर जो इफेक्ट पड़ता है, हमारे ऊपर जो इन्फ्लुएंस होता है, उसे ही कहा जाता है इन्वायरमेंट। सो, अब Marketing Environment, अब सिंपल सा इसका हम मीनिंग निकालें तो मार्केटिंग का मतलब होता है कि ऐसी एक्टिविटीज जिनके थ्रू बिजनेस को प्रमोट किया जाए। तो Marketing Environment are the factors या आर द कॉजेस, ये ऐसे कॉजेस होते हैं जिनके थ्रू हम बिजनेस को मेंटेन कर सके, ऐसे कॉजेस जो कि हेल्प करें टू मेंटेन बिजनेस, बिजनेस को मेंटेन करने में जो हेल्प करें वो हम उसे कहेंगे Marketing Environment या मार्केटिंग एनवायरमेंटल फैक्टर्स कहेंगे। बिजनेस को मेंटेन करने के साथ साथ रिलेशनशिप मेंटेन करने में भी जो हेल्प करें, रिलेशनशिप किसी भी बिजनेस एक्टिविटी में, किसी भी बिजनेस को इंक्रीज करने के लिए रिलेशनशिप का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। और रिलेशनशिप मत किसके बीच में, कंपनी और company and target customer, company और जो उसके टारगेट कस्टमर हैं उस इन दोनों के बीच की रिलेशनशिप को मेंटेन करने में जो फैक्टर्स हेल्प करें उन्हें हम कहते हैं Marketing Environment या मार्केटिंग एनवायरमेंटल फैक्टर्स। तो Marketing Environment involve all the factors, all the causes which can help to maintain the business and to maintain the relationship between company and target customer.
अब ऐसे फैक्टर, सिंपल सा Marketing Environment मीन्स ऐसे फैक्टर जो कि बिजनेस को मेंटेन करने में और रिलेशनशिप कंपनी और टारगेट कस्टमर के बीच के रिलेशनशिप को मेंटेन करने में हेल्प करते हैं, उन्हें हम कहते हैं मार्केटिंग एनवायरमेंटल फैक्टर्स। और जो ये फैक्टर्स होते हैं ये मेनली किसी भी कंपनी में दो तरीके के फैक्टर्स होते हैं, दो तरीके के फैक्टर्स होते हैं। वो फैक्टर कौन-कौन से होते हैं आपके? Internal factor and external factor. Internal factor और एक्सटर्नल फैक्टर्स, ये दो फैक्टर्स होते हैं जो कि हमारे मार्केट, हमके एनवायरनमेंट या कंपनी की बिजनेस एक्टिविटीज़ और कंपनी रिलेशनशिप को अफेक्ट कर सकते हैं। अब इंटरनल एनवायरनमेंट, ये जो इंटरनल एनवायरनमेंट और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, इन दोनों के बीच में जो फ़र्क होता है, इंटरनल का मतलब है किसी भी कंपनी, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर का फैक्टर, मीन्स उसका इनसाइड फैक्टर, और चूंकि ये, अ, इनसाइड का फैक्टर्स है, ये इंटरनल फैक्टर्स हैं, इस वजह से ये कंट्रोलेबल होते हैं, इनको कंट्रोल किया जा सकता है। बट एक्सटर्नल फैक्टर्स ये कंपनी के इनसाइड, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के इनसाइड फैक्टर्स नहीं होते हैं, ये एक्सटर्नल फैक्टर, आउटसाइड फैक्टर्स होते हैं। अब ये आउटसाइड फैक्टर्स होते हैं, इस वजह से ये क्या होते हैं, नॉन कंट्रोलेबल, इनको कंट्रोल नहीं किया जा सकता है। अब हम देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो इंटरनल फैक्टर्स में आएंगे और एक्सटर्नल फैक्टर्स में आएंगे। तो इंटरनल फैक्टर्स में सबसे पहले है पर्सोनल। पर्सोनल का मतलब जो एम्प्लॉइज कंपनी में वर्क कर रहे हैं वो भी कंपनी की ग्रोथ में या कंपनी के एनवायरनमेंट को डायरेक्ट अफेक्ट कर सकते हैं। और ये इंटरनल फैक्टर्स जो होते हैं ये इमीडिएट फैक्टर्स होते हैं, ये डायरेक्ट अफेक्ट करते हैं। जैसे पर्सनल में सिंपल सा समझिए कि अगर कोई कंपनी, कोई भी एम्प्लॉय किसी भी कंपनी में काम कर रहा है, किन्हीं भी कारण से अगर वो एम्प्लॉय उसका अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी को सही ढंग से पूरी नहीं करेगा, पूरी कंसंट्रेशन के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ वर्क नहीं करेगा, तो उसका इन्फ्लुएंस सीधा पड़ेगा किस पे, ऑर्गेनाइजेशन पे। और ऑर्गेनाइजेशन पे इन्फ्लुएंस पड़ने का मतलब है कि बिजनेस एक्टिविटीज़ पे इफेक्ट पड़ेगा। उसके बाद जो सेकंड फैक्टर्स हैं आपकी वो है फिजिकल फैसिलिटीज़। अब मान लीजिए कंपनी में टैबलेट बनाई जा रही है और टैबलेट बनाने के लिए जो भी हमारे रिक्वायर्ड इंस्ट्रूमेंट हैं, जो रिक्वायर्ड फैसिलिटीज़ हैं, अगर वो फिजिकल फैसिलिटीज़ फुलफिल नहीं की जाएंगी तब भी हमारी प्रोडक्शन पे इफेक्ट करेगा। प्रोडक्शन पे इफेक्ट पड़ेगा तो मार्केट डिमांड नहीं फुलफिल हो पाएगी, मार्केट डिमांड नहीं फुलफिल हो पाएगी तो ऑटोमेटिक हमारी बिजनेस एक्टिविटी डिक्रीज होगी, बिजनेस हमारा डिक्रीज होगा।
और जो फैक्टर है मार्केटिंग मिक्स। मार्केटिंग मिक्स का मतलब होता है कि जैसे मार्केटिंग मिक्स का मतलब कि हम जो भी मार्केटिंग करते हैं उसमें अलग-अलग टेक्निक्स का इस्तेमाल करें, वेरियस मार्केटिंग टेक्निक्स का इस्तेमाल करें। तो अगर प्रॉपर मार्केटिंग मिक्स के साथ मार्केटिंग नहीं होगी तो भी हमारा बिजनेस एक्टिविटी, हमारा किसी जिस भी कंपनी, जिस भी ऑर्गेनाइजेशन की हम मार्केटिंग कर रहे हैं उसकी बिजनेस इन्फ्लुएंस होगा। अब, अब हम आ जाते हैं एक्सटर्नल फैक्टर्स पे जो कि नॉन कंट्रोलेबल होते हैं। ये इकोनॉमिकल फैक्टर, अभी हम आगे देखेंगे कि इकोनॉमी कैसे हमारी बिजनेस को अफेक्ट करती है। डेमोग्राफिक फैक्टर्स, डेमोग्राफिक फैक्टर्स का मतलब है कि जिस एरिया में बिजनेस किया जा रहा है, जिस जो भी हमारा टारगेट एरिया है वहाँ पे पॉपुलेशन क्या है, जो पॉपुलेशन है उसमें किस एज के पेशेंट हैं, सेक्स रेशियो क्या है, एजुकेशन रेशियो क्या है, उनका बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि हम आएंगे हमारे, अ, मार्केटिंग को, हमारी कंपनी के Marketing Environment को अफेक्ट कर सकते हैं। Then next है आपका गवर्नमेंट फैक्टर। गवर्नमेंट के जो सर्टेन रूल एंड रेगुलेशंस आते रहते हैं, लीगल फैक्टर्स, तो ये हमारे इंटरनल और एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं जो कि मार्केटिंग को अफेक्ट कर सकते हैं, किसी भी कंपनी के, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के बिजनेस को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। अब हम आते हैं जो कि हमारा टॉपिक है वो है इन्वायरमेंट। तो देखते हैं बेस्ड ऑन द फैक्टर, जो भी अभी हमने फैक्टर डिस्कस किया, इन फैक्टर के बेसिस पे बेस्ड ऑन फैक्टर्स हमारा इन्वायरमेंट कितने तरीके के होते हैं। तो basis on the factors environment हमारा दो तरीके के होता है, micro environment, micro environment and macro environment. Simple सा माइक्रो एंड मैक्रो का मतलब आपको पता है कि माइक्रो मीन्स छोटा, मैक्रो मीन्स बड़ा। तो यहाँ पे छोटा और बड़ा नहीं है, यहाँ पे माइक्रो एंड मैक्रो का वही मतलब हुआ कि माइक्रो मीन्स जो हमारे इंटरनल फैक्टर्स थे, यानी जो डायरेक्ट ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि डायरेक्टली कंपनी से अटैच्ड हैं और वो डायरेक्ट ऑर्गेनाइजेशन से, यानी immediate factor. And macro means external factor जो कि डायरेक्टली कंपनी से अटैच नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन से अटैच नहीं है, but they can influence on the business activities of any organisation. So micro environment में जो सबसे पहला आएगा that is supplier. सप्लाई किसी भी कंपनी के Micro Environment या किसी भी कंपनी का जो इमीडिएट फैक्टर होता है वो सप्लायर होता है, क्योंकि सप्लाई, अब आप देखिए सप्लायर किस तरीके से हमारी कंपनी को अफेक्ट कर सकता है।
सप्लायर जो होगा वो हमें रॉ मटेरियल सप्लाई करेगा, हमें प्रोडक्ट सप्लाई करेगा, जो भी चीज़ें हैं हमें फैसिलिटी सप्लाई करेगा। तो अगर ये सप्लायर जो भी है वो प्रॉपर सही टाइम पे डिलीवरी नहीं, सही टाइम पे सप्लाई नहीं कर पा रहा है, या प्रोडक्ट की जो क्वालिटी सप्लाई हो रही है वो कॉम्प्रोमाइज है, क्वालिटेटिव प्रोडक्ट नहीं है, इकोनॉमिकल नहीं है, सो हमारा कहीं ना कहीं बिजनेस एक्टिविटी, कहीं ना कहीं हमारा प्रोडक्शन इन्फ्लुएंस होगा और प्रोडक्शन इन्फ्लुएंस होगा सो हमारी मार्केट बिजनेस इन्फ्लुएंस होगा। सप्लायर, अगर हम जहां से इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हैं, जिन एजेंसी से इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हैं कि मान लीजिए हम मार्केट में आ रहे हैं, मार्केट में आने के पहले हम मार्केट रिसर्च करते हैं जिस भी प्रोडक्ट के साथ आते हैं, और उस रिसर्च के लिए हम कुछ एजेंसी से कांटेक्ट करते हैं, एजेंसी हमें डाटा देती है, तो अगर वो इम्प्रॉपर डाटा मिले तो भी हम सही फोकस नहीं कर पाएंगे। सो, हमारा पहला है supplier. Then second one is customers. Customers, customer भी हमारे जो कस्टमर्स हैं वो इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। कस्टमर कैसे इन्फ्लुएंस कर सकता है कि अगर हमारा जो भी मेन कस्टमर, जैसे कि अभी हमने शुरुआत में बात की कि कंपनी और कस्टमर रिलेशनशिप सही नहीं है, क्योंकि जो मार्केटिंग होती है सबसे बेहतरीन और सबसे इन्फ्लुएंसिव मार्केटिंग जो होती है वो कस्टमर के द्वारा ही करी जाती है। आपने किसी प्रोडक्ट को यूज़ किया, फिर आप जाके दूसरे अपने किसी फ्रेंड को बताते हो कि हाँ ये फला प्रोडक्ट मैंने यूज़ किया, ये फला फ़ोन मैंने यूज़ किया और इस फ़ोन की फैसिलिटीज़, इस प्रोडक्ट की फैसिलिटी बहुत अच्छी है, तो वो डायरेक्ट कस्टमर उससे इन्फ्लुएंस होता है, क्योंकि एक तो उसका आपके ऊपर बिलीव है और आपने उस प्रोडक्ट को यूज़ करके फिर आप उसको फीडबैक दे रहे हैं। सो अगर कस्टमर सेटिस्फैक्शन नहीं होगा तो भी वो हमारे मार्केट कंपनी की फेम को डिक्रीज करेगा, और कम, अगर कस्टमर फेम डिक्रीज होगी तो उसका फिर सीधा असर पड़ेगा कंपनी के बिजनेस एक्टिविटीज़ पे। Then third one is competitors. Competitors, जो कंपटीटर्स यानी जो भी हमारे यहाँ पे कंपटीटर्स का मतलब है कि जो कंपटीट, जो डायरेक्ट कंपटीटर हैं और डायरेक्ट कंपटीटर के साथ जो इनडायरेक्ट कंपटीटर हैं, उन दोनों का ही हमें ध्यान रहना होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप मान लीजिए आप कोई एंटासिड टैबलेट बना रहे हैं, आपकी जो कंपनी है वहाँ पे एंटासिड टैबलेट बन, तो अब यहाँ पे हमें जो कंपनीज हमारे डायरेक्ट कंपटीटर्स कौन होंगे जो कि एंटासिड टैबलेट बना रहे होंगे, तो हमें उन पे ध्यान रखना होगा कि वो कुछ क्या नया कर रहे हैं, क्या एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, तो उनके सिमिलर हमें वह करते रहना होगा। जितनी अगर वो कोई नया फीचर कुछ नया एडिशनल ला रहे हैं हमें भी वो करना होगा, अदरवाइज वो मार्केट को हमें बिजनेस, हमारे बिजनेस को कम्पीट कर सकते। और उसके साथ साथ हम इनडायरेक्ट कंपटीटर्स को भी ध्यान में रखना होता है। जैसे इनडायरेक्ट जो एंटीबायोटिक्स कंपनियां बना रही हैं उनका भी ध्यान रखना होगा, और जो ये इसमें एंटासिड के सस्पेंशंस आ रहे हैं, लिक्विड डोजेस फॉर्म्स आ रहे हैं या और किसी तरीके की प्रिपरेशंस आ रही हैं, तो वो भी हमारे कंपटीटर्स होंगे, उनके ऊपर भी हमको ध्यान रखना होगा, उनकी एक्टिविटीज़ पे भी हमको ध्यान रखना होगा। Then fourth है आपके मार्केटिंग इंटरमीडियरीज। मार्केटिंग इंटरमीडियरीज का मतलब है कि जो इंटरमीडियरीज का मतलब है कि जिस कंपनी में जो हमारी कंपनी, आ, के, आ, कंपनी के डायरेक्ट पार्ट नहीं होते हैं, बट वो एक लिंक होते हैं किसी कंपनी, किसी ऑर्गेनाइजेशन और कस्टमर के बीच का। जैसे इसमें आगे आपके होलसेलर्स आ जाएंगे, रिटेलर्स आ जाएंगे, these are the intermediaries. जो रिटेलर्स होंगे ये इंटरमीडियरीज होंगे। अगर प्रॉपर आपका होलसेलर नहीं सेट है, सही होलसेलर नहीं, होलसेलर का मतलब है कि ऐसा जिसकी कवरिंग हो, जो ज़्यादा रिटेलर्स तक आपके प्रोडक्ट को पहुंचा पाए। आप कम मान लीजिए आपने मार्केटिंग करी, कंपनी ने मार्केटिंग की और उस, अ, प्रोडक्ट मार्केटिंग के द्वारा सबसे पहले आपने एडवर्टीजमेंट किया, एडवर्टीजमेंट भी आपकी एक मार्केटिंग टेक्निक है, उससे कस्टमर्स को प्रोडक्ट के बारे में पता हो गया। अब वो प्रोडक्ट गया परचेस करने रिटेलर के पास, रिटेलर क्या करेगा कि रिटेलर फिर जाएगा होलसेलर के पास, और अगर आपने मान लीजिए आपने होलसेलर पे अवेलेबल कराया है, बट जो हमारा होलसेलर है वो पोटेंशियल नहीं है, ये जो रिटेलर आया, ये आपने जिस होलसेलर पे मान लीजिए ए होलसेलर पे आपने अवेलेबल कराया था और ए होलसेलर की सप्लाई इस रिटेलर के पास नहीं है, तो क्या होगा, हमारा कस्टमर यहाँ पे कस्टम ये रिटेलर इसको इस होलसेलर पे या जिस भी होलसेलर पे रिटेलर जाएगा वहाँ उसे प्रोडक्ट नहीं मिलेगा, प्रोडक्ट नहीं मिलेगा तो कस्टमर को वो प्रोडक्ट सप्लाई नहीं कर पाएगा और कस्टमर सेटिस्फैक्शन अचीव नहीं होगा। Then next हमारा जो फिफ्थ है Micro Environment का जो है वो है पब्लिक। पब्लिक, यहाँ पे जो पब्लिक होती है, पब्लिक हमारी अलग-अलग टाइप की पब्लिक्स होंगी। पब्लिक का मतलब है सिंपल सा कि मास ऑफ पॉपुलेशन, और पब्लिक में जैसे कि आपका आ जाएंगे action publics, action publics. Action public का मतलब यहाँ पे होता है, यहाँ पे कुछ जो भी, अ, कंपनी की पीआर टीम होती है, मतलब कि जो उसमें रिलेशनशिप मेंटेन करते हैं, वो कुछ ऐसे सिटीजन्स को, ऐसे आ, जो कस्टमर्स को सेट करते हैं, जिनको जो कि हमारे प्रोडक्ट को यूज़ करते हैं और प्रोडक्ट की क्वालिटीज़ के बारे में और भी पब्लिक को अवेयर करते हैं। उसके साथ है आपका मीडिया। मीडिया का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। मीडिया के थ्रू भी हम प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं। अगर कोई आप ये देखें कि किसी भी मीडिया में कई बार मीडिया से रिलेशनशिप कंपनी का अच्छा है तो मीडिया उसको प्रमोट करती है, बट अगर मीडिया रिलेशनशिप अच्छा नहीं और मीडिया में एक दो बार उस प्रोडक्ट से रिगार्डिंग कुछ ऐसी जो कि बैड न्यूज़ चला दी जाए या जो ऐसी न्यूज़ वो हो जाए कि जिसका आ, असर हमारे बिजनेस पे सही नहीं पड़े, तो वो भी हमारे कंपनी के बिजनेस को इन्फ्लुएंस कर सकता है। And local publics, local publics का मतलब होता है कि जिस एरिया में हमारा प्रोडक्शन हो रहा है, जिस एरिया में वेयर हाउसेस हैं, जहाँ पे हम मार्केटिंग कर रहे हैं, वहाँ की जो पब्लिक्स होती हैं। तो Micro Environment में हमारे पांच फैक्टर्स हैं। पहला है supplier, customer, competitor, marketing intermediaries and public. Then हम नेक्स्ट देखते हैं what is the macro environment of the company. Macro environment क्या होते हैं? तो Macro Environment मीन्स ये ऐसा micro environment are the types of environment which are not link directly with the company या ऑर्गेनाइजेशन, बट ये एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं। तो इसमें सबसे पहला हमारा आ जाएगा इकोनॉमिक Environment. इकोनॉमिक Environment और इकोनॉमिक Environment का मतलब है कि इकोनॉमी बहुत इफेक्ट करेगी। इकोनॉमी का मतलब ये है कि जिस भी हम आ, जिस भी एरिया में जहाँ पे भी हम बिजनेस कर रहे हैं वहाँ की इकोनॉमी कैसे, इकोनॉमी में सबसे पहला आ जाएगा आपका इनकम। जो भी वहाँ की पॉपुलेशन है वो पॉपुलेशन की इनकम कैसी है। अगर हम ऐसे एरिया में फोकस कर रहे हैं, ऐसे कंट्री में मान लीजिए फोकस कर रहे हैं जहाँ की इकोनॉमी ग्रो कर रही है, इकोनॉमी अगर ग्रो करेगी तो वहाँ की जो पब्लिक होगी उनकी इनकम भी ग्रो करेगी, और अगर इनकम ग्रो करेगी तो मार्केट डिमांड इंक्रीज होगी। इनकम ग्रो करेगी तो मार्केट डिमांड इंक्रीज होगी, और जब मार्केट डिमांड इंक्रीज होगी तब आपके बिजनेस पे बिजनेस एक्टिव, हमारा बिजनेस भी इंक्रीज होगा। सो इकोनॉमी का बहुत असर पड़ता है Macro Environment पे। Then second है आपका पॉलिटिकल एंड गवर्नमेंट Environment. दूसरा है पॉलिटिकल and government environment. Political and government environment का मतलब क्या है कि बहुत बार आप देखें तो ऐसे कुछ पॉलिटिकल या कुछ ऐसी गवर्नमेंट पॉलिसीज़ आ जाती हैं जिस पे सर्टेन बिजनेस एक्टिविटीज़ का इफेक्ट पड़ता है, या कुछ ऐसी कंडीशंस आ जाती हैं जिनसे हमारा, अ, बिजनेस इन-, अ, इन्फ्लुएंस करता है। So political and government environment भी हमारा Macro Environment में आएगा। Then third है आपका डेमोग्राफिक Environment. डेमोग्राफिक Environment का मतलब है कि जो भी पॉपुलेशन है, जो हमारी टारगेट पॉपुलेशन है, उस पॉपुलेशन का कैटेगराइजेशन करना। पॉपुलेशन का कैटेगराइजेशन का मतलब क्या है कि यहाँ पे एज रेशियो क्या है, सेक्स रेशियो क्या है, एजुकेशन रेशियो क्या है, किस एज ग्रुप के पॉपुलेशंस हैं, ये सब चीज़ों पे। तो जैसे कि मान लीजिए हमने, आ, ये जो एज का हम एग्जांपल लेते हैं, तो मान लीजिए जो भी हमारी टारगेट पॉपुलेशन है वहाँ पे जैसे इंडिया की जो पॉपुलेशन है, इंडिया में पॉपुलेशन हमारी क्या हो रही है, ग्रो कर रही है। तो ग्रो कर रही है तो यानी यहाँ पे, आ, च-, पीडियाट्रिक्स जो हैं, बच्चे जो हैं वो ज़्यादा हैं, बच्चे प-, भाई यहाँ बे-, बेबीज ज़्यादा हैं, बर्थ ज़्यादा हो रही है। तो यहाँ पे जो बेबी केयर प्रोडक्ट हैं, बेबी केयर जो products हैं, इनकी सेल अच्छी होगी, इनकी ग्रोथ अच्छी होगी। तो अगर हम डेमोग्राफिक Micro Environment में हमने अगर डेमोग्राफिकली सर्वे किया है, डेमोग्राफिक पॉपुलेशन का सर्वे किया है, सो अगर इस पॉपुलेशन में हम बेबी केयर products या बेबीज रिलेटेड जो भी हमारे Pharma products हैं उनको लॉन्च करेंगे तो यहाँ पे बिजनेस हमें अपॉर्चुनिटी अच्छी मिलेगी। वहीं पे यूनाइटेड स्टेट जो है, यूनाइटेड स्टेट्स में हमारी पॉपुलेशन इतनी फास्ट ग्रो नहीं कर रही है, वहाँ पे पॉपुलेशन क्या है, कंट्रोल पॉपुलेशन। तो वहाँ पे अगर हम इस प्रोडक्ट को लेके आएंगे तो एज कंपैरिजन टू इंडिया हमें अच्छी, अच्छी बिजनेस अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी। सो, हम इम्पैक्ट ये हमारा क्या होगा कि अगर हमने सर्वे किया तो इंडिया में अगर हम करना चाह रहे हैं सो बेबी केयर प्रोडक्ट को हमें अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। Then next factor है हमारा सोशियो कल्चर। सोशियो कल्चर का मतलब ये है कि सोशल और कुछ कल्चरल एक्टिविटीज़ का भी हमें ध्यान में रखना होता है कि उन हम जिस भी एरिया पे काम कर रहे हैं वहाँ की सोशियो कल्चरल एक्टिविटीज़ को भी हम ध्यान में रखते हुए वहाँ पे बिजनेस करते हैं। और नेक्स्ट है आपका नेचुरल Environment. नेचुरल Environment का मतलब होता है कि हम वहाँ की जिस भी एरिया में बिजनेस कर रहे हैं, हम जो भी हमारी टारगेट पॉपुलेशन है वहाँ की नेचुरल कंडीशंस, क्लाइमेटिक कंडीशन और क्या वहाँ पे नेचुरल फैक्टर्स जो हैं उनकी भी स्टडी करते हैं। तो गाइज ये था हमारा Micro Environment and Macro Environment। और Macro environment में कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं उसको हम लोगों ने डिस्कस किया। सबसे पहला इकोनॉमी, फिर political and government, demographic, socio cultural and natural environment. तो I hope कि आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं। टॉपिक के पीडीएफ नोट्स को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.